राजधानी देहरादून की कैंट विधानसभा सीट से Uttarakhand क्रांति दल के प्रत्याशी अनिरुद्ध काला हमारे साथ मौजूद हैं। उनसे जानेंगे कि आखिरकार किन मुद्दों को लेकर वो इस बार कैंट की जनता के बीच में जाएंगे। अनिरुद्ध जी, पहले तो आपका बहुत बहुत स्वागत है और आप तैयारी कर रहे हैं, बहुत अच्छी बात है। युवा आगे आ रहे हैं, ये भी बहुत अच्छी बात है, लेकिन हम ये जानना चाहते हैं कि आखिरकार किन मुद्दों को लेकर आप जनता के बीच जाएंगे, कैंट के लोगों के बीच जाएंगे।
देखिए, पहले तो जो लोग वंचित हैं, जिनको सुविधाओं का अभाव है, जिन लोगों का अधिकार था उनको नहीं मिला, उनके लिए हम लोग ये हमारी प्रायोरिटी में हमारी प्रायोरिटी में है स्वरोजगार, हमारी प्रायोरिटी में है रोजगार, हमारी प्रायोरिटी में है वो युवा जो दर बदर भटक रहा है, उसके लिए कोई सुविधा और कोई व्यवस्था जो कार्यपालिका द्वारा नहीं की, की गई और जनप्रतिनिधियों ने जो मुंह मोड़ा हुआ है लोगों से, उसको लेकर के हम लोगों के बीच में हैं। और हमारा हमारा तो आपको इतिहास मालूम है, Uttarakhand क्रांति दल का संघर्षशील इतिहास है, बयालीस साल का हम लोग शहादतें दे करके आगे बढ़े हैं। इस राज्य को दिलाने में हम लोग क्या योगदान दिया है आप सब जानते हैं, आप मीडिया बंधु में। लेकिन जो ज़रूरतें हैं लोगों की, जिनके लिए हम एक जनप्रतिनिधि को चुनते हैं, जो मैंडेट दिया जाता है, उसका सम्मान नहीं किया जाता। और लूटपाट की राजनीति से ग्रसित लोग इन लोगों का हक मार करके, उन लोगों का हक मार के जो आपको वोट दे करके जिताते हैं, बार बार आपको सम्मान देते हैं, उन लोगों को लूट लिया जाता है। हमारी प्रायोरिटी में ये भी है और हम तब तक संघर्ष करेंगे जब तक इन लोगों को इनका अधिकार नहीं मिल जाता, इनके साथ जुड़े रहेंगे।
अनिरुद्ध जी, एक सवाल ये भी है कि Uttarakhand क्रांति दल पर लोग कम भरोसा करते हैं, खासतौर से राजधानी देहरादून में, लेकिन क्योंकि आप युवा चेहरा हैं, बेहतर तरीके से काम कर रहे हैं, लोग आप पर क्यों भरोसा करें? Uttarakhand क्रांति दल पर इस बार क्यों भरोसा करो कैंट की जनता?
देखिए, एक आपके सामने एक युवा है और अनिरुद्ध काला एक युवा चेहरे के तरह से आपके बीच में खड़ा है और मैं अपनी ऊर्जा को जहाँ तक मैं समझता हूँ लोगों के लिए काम करने के लिए पूरी लगाऊंगा, उनके साथ हाथ से हाथ, कदम से कदम बढ़ा करके चलूंगा। लेकिन आप ये देखिए, क्या तिहत्तर साल में संभव है? तिहत्तर साल में जब किसी महिला या किसी भी पुरुष को बिस्तर में बैठकर आराम करना चाहिए, आप उनके शरीर को लोगों के बीच में जा कर के कष्ट दे रहे हैं, तो इसका कोई मतलब नहीं बनता। युवा, पढ़ा लिखा युवा और जो करने के लिए चाह में आया है, मैं कुछ बनने तो आया नहीं हूँ, मैं करने की चाह से आया हूँ, मैं करना चाहता हूँ, इसीलिए मुझे पूरा विश्वास है Uttarakhand क्रांति दल और अनिरुद्ध काला को इस कैंट विधानसभा ने इस बार निर्धारित किया है कि हमने बदलाव लाना है, युवा को लाना है और उस दल को लाना है जिसका इतिहास ही संघर्षपूर्ण रहा है। हम लोग लोगों के लिए लड़े थे, जल के लिए लड़े थे, जंगल के लिए लड़े थे, जमीन के लड़े थे, युवाओं के लिए लड़े थे, आगे भी लड़ते रहेंगे।
अच्छा काला जी, एक और सवाल है मेरा कि इस सीट पर लगातार देखा गया भाजपा का कब्जा रहा और भाजपा के हक से ये सीट कभी किसी और के पाले में नहीं गई, लेकिन क्या कहेंगे, क्या भाजपा ने विकास किया आपको लगता है? क्योंकि आप ग्राउंड जीरो पर लोगों से मिल रहे हैं, काफ़ी महिलाओं से आपने मुलाकात की, हमने देखा, बुजुर्ग लोगों से कर रहे हैं, युवाओं से कर रहे हैं, क्या लगता है भाजपा के रहते कुछ विकास कार्य हुआ था कैंट में?
आप ये देखिए ना, जहाँ पर आप इस समय खड़े हैं, क्या यहाँ पे नालियाँ हैं?
क्या यहाँ पर वो सुविधाएं हैं जो मिलनी चाहिए थी, इन लोगों के हकदार थे? क्या यहाँ पर शौचालय हैं? क्या यहाँ पर बिजली पानी की वो व्यवस्था है जिसके लिए ये लोग हकदार थे? तो असमानता पूरी विधानसभा में व्याप्त है और जो पैसा जो है विधानसभा निधि का, ये विधायक निधि का और जो अन्य कई तरह की निधियां हैं वो कहाँ खर्च हुई, किन लोगों में खर्च हुई। और उसके अलावा भी कई विभाग है, पीडब्ल्यूडी है, सिंचाई विभाग है, पेयजल है, कई सारी योजनाओं में यहाँ पर काम किया जा सकता था लेकिन नहीं हुआ। इसी पीड़ा को मैं कई सालों से इन लोगों के बीच हूँ, कई अलग-अलग जगहों पर मैं जाता रहता हूँ, तो मुझे अभी तक तो कुछ ऐसा दिखा नहीं। अगर इतने लंबे समय तक एक आदमी का जो आप कह रहे हो ना कि कब्जा रहा है भाजपा, इसको कब्जा ही बोलूँगा मैं, क्योंकि जन प्रतिनिधि जो होता है वो इसलिए चुना जाता है कि इनकी इनको जो सुविधाएं हैं वो अधिकारी जिनके सुविधाओं के हैं वो उनको मिले, वो नहीं मिली और जस की तस स्थिति है। इतने सालों में इसको स्मार्ट सिटी बन जाना चाहिए था कैंट विधानसभा को, आदर्श मॉडल विधानसभा बन जाना चाहिए, तो नहीं बनी। आज भी जस की तस स्थिति पड़ी हुई है और सब जगहों की स्थिति यही है। जल भराव से ले लो, पानी की निकासी की समस्या ले लो, आप स्वच्छ जल की समस्या देख लो, कौलागढ़ जैसी जगह में आप बाईपास नहीं दे पा रहे हो। आप बताओ ना कि वहाँ पर जब आप आईएमए की पासिंग आउट परेड होती है तो ट्रैफिक का डिप्रेशन इतना ज़्यादा हो जाता है वहाँ पर कि वहाँ लोग एक सालों से एक बाईपास की दरकार कर रहे हैं और आप एक प्रपोजल तक नहीं दे पाए बना करके उसके लिए। आप देखिएगा कि प्रेमनगर के कई इलाके, कई गलियां ऐसी हैं जहाँ पर लोग कहते हैं कि भैया हम लोगों ने अपने पैसों से सड़क बनाई है, तो क्या इसलिए जनप्रतिनिधि चुना था आप लोगों ने? जनप्रतिनिधि जो हैं वो लीपापोती के काम में लगे रहे और जनता अब इसको अपनी बपौती समझ के बैठ गए कि ये तो हमारी सीट है भाई, हमको ही मिलेगी। और इस बार मैं बता रहा हूँ कि उत्तराखंडी उत्तराखंडियत जाग चुकी है, लोग समझ रहे हैं कि हमको इस बार बदलाव लाना है।
अच्छा, एक आखिरी सवाल है, यदि इस बार आपको मौका देती है कैंट की जनता तो क्या विकास कार्य करेंगे उनके लिए? सबसे पहली प्राथमिकता क्या रहेगी आपकी?
मैंने आपको कहा ना, स्वरोजगार, रोजगार। पहले तो मैं युवाओं को अपने साथ जोड़ के चलूंगा, मैं खुद, क्योंकि अगर मैं युवा हूँ मेरी पहला कर्तव्य यह बनता है कि मैं उनके लिए काम करूँ। फिर क्योंकि कुछ जगह ऐसी है जहाँ पर आप कुटीर उद्योग, जैसे शास्त्री नगर जैसी जगह है, कौलागढ़ में कुछ जगह ऐसी है, प्रेम नगर में कुछ जगह ऐसी है जहाँ आप खड़े हो, ये जगह ऐसी है कि कुटीर उद्योग, चाहे वो धूप बत्ती, मोमबत्ती और और छोटे छोटे काम बनाए आ, आ, करने के लिए जो विधायक निधि से काम किया जा सकता है, वो लोग वो काम हम लोग करेंगे, ये हमारी प्रायोरिटी में है। फिर जो उनके मूलभूत अधिकार हैं, मौलिक अधिकार जो हमें संविधान ने दिए हैं, स्वच्छ पानी, नाली निकासी के लिए आपकी सड़कें, पक्की सड़कें, बिजली, सुरक्षा, जो इनका अधिकार बनता है, वो सब दिलाई जाएंगे। और उन मेरे तो एजेंडे में है बस्तियों का सौंदर्यीकरण, मैंने उनको सौंदर्यीकरण कराना है, पक्के मार्ग बनाना है, टिकाऊ सड़कें बनानी है। सड़कें बनती है हमारे यहाँ पे, क्योंकि बजट तो कहीं ना कहीं कंज्यूम करना है ना, लेकिन वो सड़कें हर छः महीने में बन रही हैं और लोग बोर्ड लगाकर तालियां बजाते हैं उसमें। लोग ये पूछते नहीं है कि छः महीने में क्यों बनानी पड़ी, क्यों चार साल नहीं चल पाई। तो ये हमारे एजेंडाज में है और इसको हम लेकर के आगे चलेंगे। जी,
बहुत बहुत धन्यवाद। ये थे हमारे साथ अनिरुद्ध काला जी, उत्तराखंड क्रांति दल के प्रत्याशी कैंट से, जिन्होंने बताया कि कैंट को विकसित करने के लिए वो एक बार फिर से प्रयास करेंगे और 2022 में उन्हें मौका मिलेगा तो वो कैंट की तस्वीर बदल देंगे। वीडियो जर्नलिस्ट सागर बेस के साथ Subhash Gaur, news world India, Dehradun.